हेलो स्टूडेंट्स, पिछली वीडियो में हमने Transistor आपको बताए। Transistor दो प्रकार के होते हैं, एक जेफेट, दूसरा MOSFET. कल हमने आपको जेफेट की कैरेक्टरिस्टिक्स, उसके पैरामीटर्स तथा पिंच ऑफ वोल्टेज के बारे में बताया। आज हम आपको Transistor का दूसरा प्रकार MOSFET के बारे में बताएंगे। आज का टॉपिक MOSFET. MOSFET की full form metal oxide semiconductor field effect transistor भी है। इससे दूसरे नाम से भी पहचानते हैं, insulated gate field effect transistor, insulated gate field effect transistor. MOSFET में जेफेट की तरह गेट पीएन जंक्शन नहीं होता है, जबकि गेट एक मेटालिक प्लेट या फिल्म होती है। यह मेटालिक प्लेट इंसुलेटर के द्वारा सेमीकंडक्टर की ऑक्साइड की जो लेयर होती है उसे पृथक करती है। इससे इंसुलेटेड गेट भी कहते हैं। MOSFET दो प्रकार का होते हैं। पहला enhancement type MOSFET, enhancement type MOSFET, और सेकंड होता है depletion type MOSFET. Enhance type MOSFET को ई टाइप ई MOSFET भी कहते हैं और डिप्लेशन टाइप MOSFET को डी MOSFET भी कहते हैं।
एनहांस टाइप MOSFET भी दो प्रकार के होते हैं। पहला एन चैनल ई MOSFET तथा दूसरा P channel E MOSFET. E MOSFET enhance type MOSFET. इसी प्रकार डिप्लेशन टाइप MOSFET भी दो प्रकार के होते हैं। पहला एन चैनल डी MOSFET, दूसरा पी चैनल डी MOSFET. पहला क्या था MOSFET का टाइप्स? एनहांसमेंट टाइप MOSFET तथा दूसरा था depletion type MOSFET. Depletion MOSFET में gate source potential, gate source voltage का मान जीरो होने पर ही सोर्स तथा ड्रेन के बीच चैनल एग्जिट करता है, जबकि एनहांस टाइप MOSFET में गेट सोर्स बायस का मान शून्य होने पर सोर्स और ड्रेन के बीच चैनल नहीं होता है, परंतु फॉरवर्ड बायस होने पर सोर्स तथा ड्रेन के बीच चैनल क्रिएट होता है तथा उसमें कंडक्शन होने लगता है। कंस्ट्रक्शन ऑफ MOSFET, MOSFET की कंस्ट्रक्शन, यह एक बॉडी है। बॉडी में थ्री एन टाइप मटेरियल रखे हुए हैं। इसमें ये बीच में ये बीच में मेटल कॉन्टैक्ट लगा हुआ है। मेटल कॉन्टैक्ट से यह यह एल्युमिनियम का होता है। यहाँ पर एक इस वाले एन टाइप से एक टर्मिनल निकला, यह सोर्स कहलाता है। और इस वाले एन टाइप से एक टर्मिनल और निकलता है, वह ड्रेन कहलाता है। इसमें बीच में एस आई ओ टू की लेयर होती है। यहाँ बीच में पी टाइप सबस्टेंस होता है और यह डिफ्यूज्ड एन चैनल होते हैं। इसका सिंबल कुछ इस प्रकार है। यह ड्रेन, सोर्स और gate symbol of MOSFET. N channel depletion MOSFET का डायग्राम तथा सिंबल ये आपको दर्शाया गया है। इस MOSFET में एक सबस्ट्रेट लाइटली डोप्ड होता है, जिसमें दो एन टाइप रीजन को हेविली डोप्ड डिफ्यूज्ड करते हैं। इन दो हेविली डोप्ड रीजन में एक ड्रेन तथा एक सोर्स होता है। सोर्स तथा ड्रेन के बीच lightly doped N type semiconductor diffuse कर दिए जाते हैं। यह रीजन चैनल का कार्य करता है। सोर्स तथा ड्रेन में ओमिक कांटेक्ट लगा देते हैं। यहाँ पर भी ओमिक कांटेक्ट लगा दिए और यहाँ भी ओमिक कांटेक्ट लगे हुए हैं। ओमिक कांटेक्ट लगा दिए जाते हैं। इन दोनों रीजनों के ऊपर एक पतली लेयर होती है। ये पतली लेयर है इन दोनों के ऊपर। इस इंसुलेटेड थिन लेयर की मोटाई, इसकी जो मोटाई होती है वो एक हज़ार एंगस्ट्राम से दो हज़ार एंगस्ट्राम होती है। एस आई ओ टू के लेयर के ऊपर एस आई ओ टू की लेयर है, इसके ऊपर एल्यूमिनियम एल्युमिनियम की एक प्लेट लगा दी जाती है। इस प्लेट को गेट कहते हैं। इस प्लेट को गेट कहते हैं। इस प्रकार मेटालिक गेट SiO2 की पतली लेयर के द्वारा सेमीकंडक्टर से इंसुलेटेड रहती है। इसलिए इस फील्ड इफेक्ट Transistor को insulated gate field effect transistor भी कहते हैं। जैसा कि हमने ये पहले ही बताया कि insulated gate field effect transistor भी इसे कहते हैं। इसी प्रकार पी चैनल MOSFET की संरचना भी इसी प्रकार बनाई जाती है। पी चैनल MOSFET में एक बॉडी ली हमने, इसमें यहाँ पर एक थिन लेयर SiO2 की, यहाँ पर पी टाइप रीजन, इसमें ये वाला रीजन जो होगा वो diffused P channel N type substrate. यहाँ पर पहले तथा दूसरे जो पी टाइप रीजन है इसमें ओमिक कॉन्टैक्ट लगा दिए। पहले वाले पी टाइप पर यहाँ पर सोर्स कनेक्ट कर दिया तथा दूसरे वाले पर ड्रेन, और इस SiO2 की पतली लेयर के ऊपर एक एल्युमिनियम की लेयर, एल्युमिनियम की लेयर से एक टर्मिनल और निकलता है, उसे हम गेट कहते हैं। इसका सिंबल बिल्कुल सेम उसी की तरह है, ड्रेन सोर्स गेट, और जो इसमें सबस्ट्रेट अंदर को जा रहा था इसमें बाहर को निकलेगा। यह हमारा पी चैनल MOSFET है। बिल्कुल same process N N channel MOSFET की तरह, इसी प्रकार यह पी टाइप सबस्ट्रेट MOSFET है।